कुछ दिन पहले ही हम डिस्कस कर रहे थे कि कतर और इसराइल की दुश्मनी के कारण भारत के 8 इंडियन नेवी वेटरन्स कतर में क्रिमिनल चार्जेस फेस कर रहे हैं। खबर ये भी निकल कर आ रही है कि कतर की इंटेलिजेंस एजेंसीज ने यह दावा किया है कि उनके पास इन सब के खिलाफ पुख्ता सबूत हैं, जिस वजह से अब यह तय माना जा रहा है कि अगर कतर की कोर्ट में ये आरोप प्रूव होते हैं यानी साबित होते हैं तो आठों इंडियन नेवी वेटरन्स को डेथ सेंटेंस दी जाएगी, यानी मौत की सजा भी सुनाई जा सकती है।
Surrounded by hundreds of people as soon as his plane landed at the airport.
अभी तक इस Case की प्रोसीडिंग्स चल रही हैं and next hearing मई महीने के पहले हफ्ते में है।
Nation. While the Gulf dispute has posed economic challenges to Qatar.
same इसी तरह से अब एक और इंसिडेंट सामने आया है जहां पर अमेरिका और ईरान की दुश्मनी के कारण 24 भारतीय नेशनल्स की जान को खतरा हो गया है। स्क्रीन के ऊपर आप ओमान का मैप देख सकते हैं। ओमान के ऊपर वाली साइड के ऊपर ईरान सिचुएटेड है एंड दोनों देशों के बीच जो ये ब्लू वाला पार्ट है इसको गल्फ ऑफ ओमान कहा जाता है, जो कि समुद्र का क्षेत्र है। खबर निकल कर आ रही है कि Marshall Islands flagged Advantage Sweet नाम का एक ऑयल टैंकर पिछले कल ओमान की कोस्ट के पास से क्रॉस हो रहा था, यानी ओमान के तट के पास से वहां से गुजर रहा था एंड अचानक से ईरान की नेवी ने इस ऑयल टैंकर शिप को चारों तरफ से घेर लिया और इस ऑयल टैंकर शिप को अपने कब्जे में ले लिया। आप अपनी स्क्रीन के ऊपर video में देख सकते हैं कि किस तरह से ईरान की नेवी के ट्रूप्स नेवल हेलीकॉप्टर्स की मदद से ऑयल टैंकर शिप के ऊपर उतर रहे हैं एंड इस ऑयल टैंकर के शिप को अपने कब्जे में लेने की प्रक्रिया कर रहे हैं। खबर निकल कर आ रही है कि ये जो एडवांटेज स्वीट नाम का ऑयल टैंकर शिप था इसने कुवैत से क्रूड ऑयल लोड किया था एंड ये टैंकर शिप इस क्रूड ऑयल को लेकर अमेरिका के टेक्सास में स्थित ह्यूस्टन की तरफ लेकर जा रहा था। यानी जो इस ऑयल टैंकर शिप के अंदर क्रूड ऑयल था वो किसी अमेरिकन कंपनी ने कुवैत से परचेज किया था। ईरान की नेवी ने इस शिप को एस्कॉर्ट करके अपने किसी पोर्ट के ऊपर डॉक करवा लिया है। अब स्टार्टिंग में मैंने कहा था कि अमेरिका और ईरान की दुश्मनी के कारण भारत के लोगों को सफर करना पड़ रहा है। ऐसा इसलिए क्योंकि ये जो शिप था इसके अंदर जो क्रू था, जो लोग इस ऑयल टैंकर शिप को ऑपरेट कर रहे थे वो सभी भारतीय थे। खबर निकल कर आ रही है कि ईरान द्वारा सीज किए गए ऑयल टैंकर शिप के ऊपर कुल 24 भारतीय क्रू मेंबर थे एंड ईरान की नेवी ने उन सभी को होस्टेज ले लिया है। वैसे तो इस तरह की सिचुएशन में कुछ महीनों के बाद क्रू को आमतौर पर छोड़ दिया जाता है और ईरान ने यह पहली बार अमेरिका के किसी ऑयल टैंकर शिप को होस्टेज नहीं बनाया है, लेकिन इस बार सिचुएशन सेम नहीं है। ईरान की नेवी ने आरोप लगाया कि ये जो एडवांटेज स्वीट नाम का ऑयल टैंकर शिप था ये ईरान के किसी एक वेसल से टकराया था और इस एक्सीडेंट में सामने वाले ईरान के वेसल को काफी नुकसान तो पहुंचा ही, लेकिन इसके साथ ही उस वेसल के ऊपर सवार 2 ईरानियन नेशनल्स मिसिंग है, यानी लापता हैं एंड कई सारे इंजर्ड यानी बुरी रूप से घायल हो गए हैं। ईरान ने कहा है कि इसी एक्सीडेंट के कारण उन्होंने इस ऑयल टैंकर शिप को होस्टेज लिया है। ऐसे में अगर ईरान इंडियन क्रू के ऊपर चार्जेस थोपकर कोर्ट की प्रोसीडिंग्स शुरू करता है तो फिर इस केस में भी इंडियंस की जान के ऊपर खतरा होगा। ना ही ईरान की सरकार ने इसके ऊपर कोई आधिकारिक बयान दिया है, ना ही भारत सरकार ने इसके ऊपर कुछ बोला है। एटलीस्ट जब हम ये video रिकॉर्ड कर रहे थे तब तक तो दोनों देशों की तरफ से कुछ नहीं कहा गया था। वहीं अमेरिकन नेवी ने एक स्टेटमेंट जारी करके कहा है कि ईरान इस तरह की हैरासमेंट को रोके और ऑयल टैंकर शिप और उसके क्रू को जल्द से जल्द रिलीज करे। अब देखना ही होगा कि ईरान की तरफ से क्या स्टेटमेंट आती है एंड ईरान क्या बोलता है। हम इस स्टोरी को ट्रैक करते रहेंगे। अगर आपको video अच्छी लगी हो तो लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। इसके साथ ही कमेंट करके जरूर बताएं कि क्या भारत सरकार को इस मसले में कूदना चाहिए, हाँ या फिर नहीं, अभी वेट एंड वॉच करना चाहिए। नीचे कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं।